नमस्कार, हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूँ मैं आपके अपने चैनल पे। Welcome to our channel. आज हम डिस्कस करेंगे एक पीएसयू स्टॉक पे IREDA, Indian renewable energy development agency. जब से लिस्टिंग हुई है कंपनी, उसके लिस्टिंग प्राइस से अब तक 285% तक रिटर्न दे चुका है ये शेयर। IREDA को कुछ दिनों पहले ही 26 अप्रैल 2024 को एज अ नवरत्न कंपनी का स्टेटस दिया गया। नवरत्न स्टेटस जब मिलता है तो क्या बेनिफिट्स होते हैं वो भी हम आपको बता देते हैं, जिससे हम सबका नॉलेज बढ़ता रहे। इन केस अगर IREDA को 1000 करोड़ कहीं इन्वेस्ट करना है उनके बिजनेस के लिए एंड IREDA नवरत्न कंपनी ना होती तो उसे सेंट्रल अथॉरिटी से अप्रूवल लेना पड़ता कि हमें ये इन्वेस्टमेंट करे या ना करे, फिर उनको पूरा डिटेल्स में बताओ कि हम क्यों इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और कैसे करना चाहते हैं। तो सारी चीज़ें डिटेल्स में बतानी पड़ती है उनको अगर नवरत्न कंपनी ना होती तो। पर जैसे ही नवरत्न स्टेटस मिलता है कंपनी को, अब उन्हें 1000 करोड़ तक कोई भी इन्वेस्टमेंट करना हो तो वो डायरेक्टली डिसीजन ले सकते हैं बिना कोई अप्रूवल्स के, without any approvals from central authorities. अगर आपको समझ में ना आया हो, शायद मेरा समझाने का तरीका सही ना हो, तो प्लीज़ आप कमेंट कर देना, तो मैं फिर से आपके लिए और अच्छे से समझाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो ये शेयर में हम कैसे इन्वेस्ट करें, क्या स्ट्रेटेजी रहेगी इन्वेस्ट करने की, क्या टारगेट्स रहेंगे ये शेयर के, सारी चीज़ें कवर करने की कोशिश करूंगा। और हाँ दोस्तों, आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, जिससे आप सबसे हमें सपोर्ट मिलता रहे। तो बिना किसी देरी के बढ़ते हैं आगे। जब हमने IREDA के चेयरमैन का इंटरव्यू देखा, कहीं ना कहीं पॉजिटिव अप्रोच लग रहा था उनका। उन्होंने ये शेयर किया इंटरव्यू में कि IREDA को नवरत्न का स्टेटस मिला है, बट उनका ये टारगेट है अब कि हम और अच्छे से काम करें जिससे हम महारत्न स्टेटस भी हासिल कर पाए। तो कहीं ना कहीं एक पॉजिटिविटी दिखी उनकी तरफ से। एंड जब हम इसका चार्ट देखते हैं तो अभी ये ट्रेड कर रहा है करीबन 180 के आसपास, जहां मुझे लगता है आने वाले टाइम में आपको ये शेयर 160 के लेवल भी दिखा सकता है अगर यहाँ से रिजेक्शन आता है तो। बट ये एक ऐसा शेयर है जहां आप एक साथ पैसा नहीं लगा सकते, बिकॉज ये शेयर काफ़ी वॉलेटाइल रहता है, तो इसे टुकड़ों में एक्यूमुलेट कर सकते हो। मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से 120 के आसपास एक फेयर वैल्यू बनती है, एक एंट्री लेवल बनता है ये शेयर में। अगर उस लेवल पे मिलता है तो एक अच्छा भाव बनता है, वरना आपको टुकड़ों में ही इन्वेस्ट करना पड़ेगा। बट यस, मुझे लगता है ये शेयर आप आने वाले टाइम में 200-210 के टारगेट दिखाने की पूरी क्षमता रखता है, वो भी 6 टू 8 मंथ्स में। इसमें आप हर गिरावट में एक्यूमुलेट कर सकते हो, एवरेज कर सकते हो। एंड जैसे इसके टारगेट अचीव होते हैं 200-210 के आसपास, हम इसे हम फिर से रिव्यू करेंगे आगे के टारगेट्स के लिए। तो अपने वॉच लिस्ट में जरूर ऐड करें एंड पीएसयू स्टॉक्स में स्टॉप लॉस ट्रेल करते रहे। तो ये था मेरा आज का वीडियो आपके लिए। एंड हाँ दोस्तों, अगर आपको इन्वेस्टमेंट करते हो तो प्लीज़ और प्लीज़ अपने एडवाइसर से जरूर सलाह लें एंड सबसे ज़्यादा आप खुद रिसर्च करें। एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना एंड लाइक एंड कमेंट्स करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अब हम दूसरे वीडियो में वही किसी नए स्टॉक के साथ या फिर नए डिस्कशन के साथ। शुक्रिया वीडियो में बने रहने के लिए, अपना ख्याल रखना। जय हिंद।